नंबर सिक्स देखिए, क्या कह रहा है कि a relation R is defined from this set to this, यानी ये इस सेट से इस सेट में डिफाइन है रिलेशन आर. और क्या है रिलेशन? एक्स रिलेटेड है वाई, कैसे रिलेटेड है? X is relatively prime to Y. अच्छा, यानी कि एक्स और वाई का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होना चाहिए? वन होना चाहिए। ठीक है, तो क्या पूछ रहा है? Then domain of R. अच्छा, रिलेशन आर का डोमेन क्या होगा? चलिए, तो यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि रिलेशन आर किस तरह से है। इसके element order pair X Y के फॉर्म में है, जिसमें क्या कह रहा है कि X is relatively, relatively prime to Y, और यहाँ पर इसी में आप लिख सकते हैं कि एक्स बिलोंग्स करता है इस वाले सेट से टू थ्री फोर फाइव से, इसी के अंदर आप लिख सकते हैं यहाँ पर, और y बिलोंग्स करता है इस, इस सेट से थ्री सिक्स सेवन टेन से। तो रिलेशन आर की बात करें, रिलेशन आर की बात करें तो आप देखो इनमें से ऐसे पेयर लेने होंगे जिनका एचसीएफ क्या है, वन है। ठीक है, तो हम लोग देखो टू थ्री ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखो टू थ्री ले सकते हैं, टू सिक्स नहीं लेंगे, एच सी एफ टू हो जाएगा, टू सेवन ले सकते हैं, टू टेन भी नहीं ले सकते हैं, उसके बाद थ्री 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 सिक्स भी नहीं ले सकते हैं, थ्री सेवन ले सकते हैं, थ्री टेन ले सकते हैं, इनका एच सी एफ वन आएगा, फोर थ्री ले सकते हैं, और क्या ले सकते हैं, फोर सिक्स नहीं ले सकते हैं, फोर सेवन ले सकते हैं, फोर टेन भी नहीं ले सकते हैं, फाइव थ्री हो जाएगा, फाइव सिक्स हो जाएगा, फाइव सेवन हो जाएगा, यही ना होगा। चलिए, तो हमें क्या पूछ रहा है, डोमेन पूछ रहा है, डोमेन। तो डोमेन ऑफ आर क्या हो जाएगा, डोमेन ऑफ आर इसके फर्स्ट कंपोनेंट का सेट, तो टू है, थ्री है, फोर है, फाइव है, यही ना हो जा रहा है, यानी कि ये आपका ये हो जाएगा डी नंबर। क्वेश्चन।